हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। इस बात करने वाले हैं राशन कार्ड ऑनलाइन कैसे होगा, इससे जुड़ी जो भी प्रक्रिया है मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूं और किस वेबसाइट से ऑनलाइन होगा, क्योंकि मैंने जो है कुछ दिन पहले एक वीडियो जारी किया था जिसमें यह बताया था कि राशन कार्ड जो है अब सरकार ऑनलाइन लेगी। मतलब जो है अगर आप राशन कार्ड बनाना चाहते हैं तो ये वाली न्यूज़ निकल के आ रही थी फ्रेंड्स, जिसमें जो है सरकार बता रही थी कि नोटिफिकेशन के माध्यम से कि जो है आप जो है ऑनलाइन जो है घर बैठे खुद से जो है राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे और इसमें जो है आपको सिक्स स्टेप में राशन कार्ड ऑनलाइन करना होगा। इस नोटिफिकेशन में बताया गया था फ्रेंड्स कि नए राशन कार्ड के लिए लाभुकों को विभाग द्वारा जारी की गई वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए वेबसाइट पर छह स्टेप में मांगी गई सूचनाएं अपलोड करनी होगी। तो ये मैंने जो है आपको जानकारी दिया था, स्टेप बाय स्टेप में इसमें बताया था, जो भी जानकारी बताई गई थी। लेकिन एक जो है कुछ दिन पहले जो है यहाँ पे एक जो है मैनुअल जो है वायरल हो रहा है। अब मैं आपको मैनुअल भी दिखाता हूँ, वो मैनुअल कौन है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो मैनुअल है जिसमें जो है बताया जा रहा है कि आप जो है छः स्टेप में जो है रजिस्ट्रेशन करेंगे और इसमें जो है यूजर मैनुअल में स्टेप्स भी बताए गए हैं कि कब आपको फ़ोटो अपलोड करनी है, कौन कौन सी जानकारी आपको फिल करना है, किस प्रकार से लॉगिन क्रिएट करेंगे। तो अभी हम इसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है ना, डिटेल्स में जानेंगे कि ये भी आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे और इसका वेबसाइट कहाँ है और किस प्रकार से ये यूजर मैनुअल जो है वायरल हो रहा है। आपको अगर डाउनलोड करना होगा तो आप जो है कहाँ से डाउनलोड करेंगे, तो ये भी प्रक्रिया आपको बताएंगे। तो बने रहे वीडियो को लास्ट तक और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स जानते हैं पूरे डिटेल्स में। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है इसका यूजर मैनुअल है, नोटिफिकेशन है, जिसमें जो है सारी इन्फॉर्मेशन बताई गई है कि आपको जो है सिंपल सिक्स स्टेप में जो है राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा और आप खुद से जो है सिक्स स्टेप में राशन कार्ड के लिए आवेदन दे सकते हैं। और जो न्यूज़पेपर थी उस न्यूज़पेपर में बताया गया था कि आप जो है सिक्स स्टेप में जो है राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। अभी मैं आपको बताऊंगा ये जो है यूजर मैनुअल आप कहां से डाउनलोड करेंगे और इस यूजर मैनुअल की मैं सच्चाई बताऊंगा, क्या ये ओरिजिनल है कि गलत है। देखिए मैंने जो है आपूर्ति शाखा विभाग जो है बिहार के, उनके जो है आईटी सेल से मैंने कांटेक्ट किया और उसके बारे में जो है पड़ताल किया, इस यूजर मैनुअल के बारे में पड़ताल किया। उन्होंने क्या बताया हमको इस यूजर मैनुअल के बारे में और किस वेबसाइट से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा राशन कार्ड के लिए, इसकी भी जानकारी उन्होंने क्या बताया और उसने यह बताया कि क्या ये सही है कि गलत है। इसकी मैंने जो है उनके व्हाट्सएप पे शेयर किया कि सर इसको जांच करके बताइए कि क्या ये सही है कि गलत है। तो उन्होंने इसके बारे में हमें क्या बताया वो भी मैं आपको यहाँ पे पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो आप मेरे साथ फ्रेंड्स अंत तक बने रहिए, सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको शुरू में शेयर कर दूंगा। देखिए यहाँ पे जो है आपको स्टेप बताए गए हैं कि किस किस स्टेप में आपको फॉर्म फिल किए जाएंगे। काफ़ी लोग जो है यहाँ पे जान चुके होंगे इसके बारे में, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है इस पर वीडियो बन चुका है और बहुत तेज़ी से ये वायरल भी हो रहा है। मैं आपको ज़्यादा समय नहीं लूँगा। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन में आप करेंगे तो एक आपको लॉगिन आईडी मिल जाएगा।
लॉगिन आईडी मिलते ही आप जो है लॉगिन करेंगे, उसके बाद से आपको जो है एप्लीकेशन डिटेल्स फिल करना है, मोबाइल नंबर डिटेल्स ऐड करना है, मेंबर डिटेल्स ऐड करना है कि कितने मेंबर का राशन कार्ड है, और उसके बाद से अपलोड डॉक्यूमेंट्स करना है और फाइनल सबमिट कर देना है। ये सिक्स स्टेप जो है आपको फॉलो करने हैं राशन कार्ड ऑनलाइन करने के लिए। और सरकार जो है ऑलरेडी नोटिफिकेशन जो न्यूज़पेपर में निकली थी उसमें भी यही जानकारी बताई गई थी, सिक्स स्टेप में जो है आपको राशन कार्ड ऑनलाइन करना होगा। चलिए आगे बात करते हैं इसमें जो है यूजर मैनुअल। मैं अभी आपको बताऊंगा कि आप जो है ये यूजर मैनुअल कहां से डाउनलोड करेंगे, किस वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे और इसकी पूरी जानकारी बताऊंगा। देखिए सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको खुलेगा और यहाँ पे देखिए JVA online RC portal, यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से आपको जो है मिलेगा। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आधार नंबर फिल करेंगे, अपना राज्य और डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, पासवर्ड एक आपको बनाएंगे। पासवर्ड आप बनाएंगे तो फ्रेंड्स उसी पासवर्ड के साथ जो है आपको लॉगिन होगा होना होगा। तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म में यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे बोला गया है कि जब आप पासवर्ड क्रिएट करेंगे तो आपको मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और उसके बाद से यहाँ पे आपको जो है देखिए इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन का मैसेज आएगा, आपको जो है एक लॉगिन आईडी मिल जाएगा और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया हुआ था वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब आप नीचे आगे आप बढ़ेंगे तो आप जो है क्या करेंगे, यहाँ पे अपना जो है सारी जानकारी फिल करेंगे। JVA online RC portal, मतलब जो JVA का मतलब होता है फ्रेंड्स की Jan Vitran Ann. मैं आपको आपको दिखाऊंगा Jan Vitran Ann की वेबसाइट क्या है और यहाँ पे आप जो है सारी जानकारी फिल करेंगे। तो ये जो स्टेप्स है लगभग लगभग सबको पता है, ये स्टेप्स जो है आप लोग जान चुके होंगे। यहाँ पे जो है आपको आएगा रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन अप्लाई करने का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए जो है welcome to Jan Vitran Ann online registration portal आ जाएगा आपको राशन कार्ड के लिए। और यहाँ पे आप जो है अपनी सारी जानकारी फिल करेंगे, अपना जो है सभी मेंबर का नाम ऐड करेंगे और उसके बाद से आप जो है यहाँ पे एक एक करके जो है फोटो अपलोड करेंगे, सभी चीज़ों को अपलोड करेंगे, डॉक्यूमेंटेशन को अपलोड करेंगे, ग्रुप फोटो अपलोड करेंगे और उसके बाद से यहाँ पे जो है आपको एक फाइनल सबमिट करके यहाँ पे इस प्रकार से आपको जो है प्रिंट आउट मिलेगा। अब यहाँ पे जब आप ऑनलाइन कर देंगे उसके बाद से ये ऑनलाइन का जो है प्रोसेस है आप खुद से करेंगे। उसके बाद से यहाँ पे जो है जैसे करेंगे तो ये जो है आपके विभागीय पोर्टल पे चला जाएगा, मतलब जो है अनुमंडल पदाधिकारी के जो है लॉगिन पैनल पे जाएगा। अब वहाँ पे जो ऑपरेटर हैं वो लोग वेरीफाई करेंगे और जांच करेंगे कि क्या आप जो है राशन कार्ड के लिए पात्र हैं कि नहीं है। अगर आप पात्र रहेंगे तो आपका जो है राशन कार्ड निर्गत किया जाएगा, ठीक है ना। जो है तीन महीने से दो महीने इसमें समय लगते हैं आपको फ्रेंड्स, दो से तीन महीने, जो कि यहाँ पे वेरिफिकेशन से लेकर सब चीज़, मतलब हालांकि 45 दिन तो सरकार बोलती है कि 45 दिन में हो जाता है नोटिफिकेशन की माने तो, लेकिन जो है सरकार दो से तीन महीना लगा देती है इस चीज़ को करने में। तो ये यहाँ पे प्रोसेस बताया गया है। तो फ्रेंड्स इतना आप सबको पता ही है कि जो है इस प्रकार का एक जो है यूजर मैनुअल आया है और उसमें जो है राशन कार्ड ऑनलाइन करने के लिए जो है प्रोसेस बताया गया है, लेकिन किसी को नहीं पता है कि ये जो है कहाँ से डाउनलोड करनी है और ये यूजर मैनुअल सही है कि गलत है। अब यहाँ पे देखिए JVA online RC portal, मतलब राशन कार्ड पोर्टल है ऑनलाइन का, Jan Vitran Ann. JVA का मतलब होता है जन वितरण। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं JVA का वेबसाइट क्या है।
आप जो है आएंगे यहाँ पे देखिए, ये जो है JVA का ऑफिशियली वेबसाइट है, देख सकते हैं यहाँ पे बिहार की जो है Jan Vitran Ann की जो है वेबसाइट है। और यहाँ पे देख सकते हैं ऑनरेबल जो मिनिस्टर है जन वितरण के, और उसके बाद से जो माननीय जो श्री नीतीश कुमार है सीएम, उनका यहाँ पे फोटो लगा हुआ है। और आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको जो है एक यहाँ पे देख सकते हैं यूजफुल इन्फॉर्मेशन में आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। ऐसे कि आप सबको पता है कि आज तक जो है अभी तक जो है ऑफलाइन फॉर्म फिल किया जाता था और उसमें आप लोग यहीं से जो है प्रपत्र क और प्रपत्र ख डाउनलोड करते थे। और यहीं पे आपको जो देखिए एक यूजर मैनुअल मिलेगा। अगर आप इसको क्लिक करेंगे ना तो ये जो है यूजर मैनुअल उस बेस पे बताया गया है कि जो लोग यहाँ से ऑनलाइन करेंगे, जैसे मान लीजिए आप ऑफलाइन फॉर्म फिल करके दे देंगे तो यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे देखिए लॉगिन का सेक्शन बना हुआ है। इस लॉगिन पे जो है जो ऑफिसर है, जो डाटा डाटा एंट्री ऑपरेटर है, वो क्या करेगा, यहाँ पे अपना आईडी पासवर्ड फिल करके जो है लॉगिन करके जो है आपके ऑफलाइन दिए हुए फॉर्म के अनुसार जो है वो आपका राशन कार्ड ऑनलाइन करेगा। लेकिन ये सारे चीज़ जो है विभाग के द्वारा किया जाएगा, ठीक है ना। तो वो उस यूजर मैनुअल में यही जानकारी बताई गई है कि कैसे कैसे आपको ऑनलाइन करना है। देखिए अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो है किसी वेबसाइट पे आप खोजिएगा ना यूजर मैनुअल तो आपको नहीं मिलेगा। ये जो यूजर मैनुअल है आपको कहीं नहीं मिलेगा, आप किसी वेबसाइट पे खोज लीजिए आपको नहीं मिलने वाला है, ठीक है ना। मैं अभी आपको बताऊंगा कि ये यूजर मैनुअल कहाँ से आप डाउनलोड करेंगे और कैसे ये वायरल हो गया, कैसे मिल गया। जब मान लीजिए किसी भी पोर्टल पे, किसी भी रजिस्ट्रेशन वेबसाइट पे आपको नहीं मिल रहा है तो कहाँ से ये आ गया। मैं देखिए सबसे पहले जो मैं ऑफिसर से बात किया, जो आईटी सेल है खाद्य विभाग के, उनसे जब मैंने बात किया, जो हमारे क्षेत्र के हैं, जो हमारे हथुआ अनुमंडल के हैं, उनसे मैंने जब बात किया तो उन्होंने क्या जानकारी दिया इसके बारे में। मैंने सबसे पहले इस जो यूजर मैनुअल है इसको उनके व्हाट्सएप पे मैंने भेजा और उनसे पूछा कि सर क्या ये सही इन्फॉर्मेशन है कि नहीं है, क्या इस प्रकार का यूजर मैनुअल आपको मिला है कि नहीं मिला है, और आ, सरकार इस प्रकार की यूजर मैनुअल जारी की है कि नहीं है, और क्या जो है राशन कार्ड ऑनलाइन कब से होगा और किस वेबसाइट से होगा। मैंने इतना क्वेश्चन किया उनके उनके साथ। इतना क्वेश्चन करने के बाद से फ्रेंड्स उन्होंने हमें क्या रिप्लाई दिया, उन्होंने बताया कि जब हम लोग पिछली बार ट्रेनिंग में गए थे, ट्रेनिंग में बैठे थे, तो उसमें ये जानकारी बताई गई थी कि अब जो है यूजर खुद से जो है राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकता है, इसके लिए जो है एक नया पोर्टल तैयार किया जा रहा है, ठीक है ना। उन्होंने इतना जानकारी हमें बताया। फिर हमें पता चला हाँ तब तो सही होना चाहिए ये जो भी यूजर मैनुअल निकाला गया है सिक्स स्टेप में। तो मैंने उनसे पूछा तब तो ये जो है सही होना चाहिए, तो उन्होंने बोला कि हाँ ये सही हो सकता है। उन्होंने ये नहीं बोला कि गलत हो सकता है, उन्होंने ये बोला हाँ ये सही हो सकता है, और ना ही उन्होंने गलती बोला, उन्होंने बोला ये सही हो सकता है क्योंकि इस पर जो है एनआईसी का जो है सारी इन्फॉर्मेशन बताई गई है। फिर हमने उनसे ये पूछा कि इसका पोर्टल क्या हो सकता है, तो उन्होंने बोला कि मेरे को जो है मीटिंग में भी इसकी जानकारी नहीं बताई गई थी। उन्होंने बस ये बोला कि एक न्यू पोर्टल तैयार किया जा रहा है नया राशन कार्ड अप्लाई करने के लिए यूजर के द्वारा। तो उन्होंने बस इतना ही जानकारी दिया। उसके बाद से जो है हमसे उन्होंने बात नहीं किया और बाकी उन्होंने बोला कि बहुत ही जल्द जो है न्यू राशन कार्ड के लिए जो है अप्लाई शुरू हो जाएगा, जो कि आप खुद से जो है राशन कार्ड बना सकते हैं। इसके लिए नया वेबसाइट तैयार हो रहा है। उन्होंने ये नहीं बताया कि ये यूजर मैनुअल हमें नहीं मिला है कि मिला है कि क्या है, उन्होंने ये नहीं बताया, ठीक है ना। अब देखिए हम आपको बता देते हैं, राशन कार्ड तो ऑनलाइन होगा ही होगा, क्योंकि न्यूज़पेपर में भी आ चुका है और मैंने जो उनसे बात की इस चीज़ के बारे में भी कंफर्म हो चुका है। लेकिन ये यूजर मैनुअल वायरल कैसे हुआ, देखिए मैं बताता हूँ। कोई भी व्यक्ति अगर एनआईसी में काम करता होगा, जैसे मान लीजिए आप ही के चाचा हैं सपोज, या बड़े भैया हैं, अगर वो एनआईसी में काम करते होंगे तो इस तरह के जो है काम वहाँ चल रहे हैं, तो उन्होंने जो है यूजर मैनुअल को जो है वायरल कर दिया होगा किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी माध्यम से, मेल के माध्यम से या व्हाट्सएप के माध्यम से, क्योंकि पोर्टल जो है ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है, लेकिन जो है इसको पब्लिकली नहीं किया गया है, पब्लिकली नहीं किया गया है। हमें लग रहा है कि अभी तक जो है टेस्टिंग पे है और इसका जो है सारी इन्फॉर्मेशन आ चुकी होगी, क्योंकि क्योंकि न्यूज़पेपर में भी सेम जानकारी छपी थी कि सिक्स स्टेप में ही आपको राशन कार्ड के लिए आवेदन करना होगा। तो उनको भी कैसे पता चला, तो इसी यूजर मैनुअल के बारे में उन, उनको भी जानकारी बताई गई होगी, यूजर मैनुअल उनको भी दिखाया गया होगा न्यूज़पेपर वालों को, तो वो लोग भी छापे हैं। तो देखिए ये ना कहीं ना कहीं अभी धीरे धीरे पब्लिकली हो रहा है और सरकार जैसे ही इसका यूआरएल जो है लिंक एक्टिवेट करेगा नया राशन कार्ड आवेदन के लिए, तो जो है ये भी वहाँ पे आपको दिखाई देगा यूजर मैनुअल की कैसे आप जो है राशन कार्ड के लिए आवेदन करेंगे। अब ये मेरे को कैसे मिलेगा, आप लोग क्वेश्चन जरूर कीजिएगा। देखिए मेरे पास जो है व्हाट्सएप पे आया था इसके बारे में जानकारी के लिए कि क्या है, सही है कि गलत है, तो मैंने उनसे पूछा कि आपको ये कैसे मिला जो मेरे भेजने वाले थे, तो उन्होंने बोला मुझे भी नहीं पता, मेरे को भी आया था ग्रुप में तो मैंने आपको भेज दिया। तो फ्रेंड्स इसी तरह से जो है ये वायरल हो रहा है, ठीक है ना। तो ये जो है मैंने किसी वेबसाइट से जो है इसको डाउनलोड नहीं किया हुआ है। अगर आपको चाहिए ये वाला पीडीएफ नोटिफिकेशन यूजर मैनुअल, तो आप मेरे Telegram Link पे जो है ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने जो है टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाके जो है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं, ठीक है ना। और फ्यूचर में फ्रेंड्स जैसे ही इसका जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू होगा राशन कार्ड के लिए, तो मैं जो है एक अलग से वीडियो ला दूंगा कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है स्टेप बाय स्टेप, तो आपको टेंशन नहीं लेना है फ्रेंड्स। अभी जो है ये पब्लिकली नहीं किया गया इसके वेबसाइट को, जैसे ही पब्लिकल होगा तो मैं जो है इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा कैसे आपको जो है राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है। तो यही है फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching, जय हिंद।